नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूं दोस्तों, पशु परिचर भर्ती परीक्षा के लिए पार्ट बी के लिए। तो दोस्तों पार्ट बी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। तो आप लोग मेरे साथ जुड़ जाइए। यदि आप पशु परिचर बनना चाहते हो, Animal Attendant बनना चाहते हो, तो आप लोगों का सिलेक्शन इस प्रकार होगा जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ। दोस्तों आप लोग हमारे साथ बने रहिए। यदि आप लोगों को दोस्तों पार्ट ए पढ़ना है, पार्ट ए पढ़ना है तो आपको बता दूं स्टडी आईक्यू एकेडमी चैनल है, वहां पर पार्ट ए के क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं आपके जीके के और मैथ के, वो करवाए जा रहे हैं स्टडी आईक्यू एकेडमी पे, तो वो वहां चेक कर लेना। और पार्ट बी आपको इसी चैनल पर मिलेगा, हूबहू पूरा का पूरा पेपर इसी पैटर्न पर आने वाला है। चलिए मैं शुरू करता हूँ पहले क्वेश्चन से। और आज हम पढ़ने वाले क्वेश्चन भेड़ से संबंधित, तो भेड़ों के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं तो भेड़ से संबंधित आज 25 क्वेश्चन करेंगे और बचे 25 क्वेश्चन कल करेंगे, ठीक है। चलिएगा, एनबीएजीआर के अनुसार वर्तमान में भेड़ों की कुल कितनी नस्लें भारत में पंजीकृत है? जैसे मैंने गाय की कितनी पंजीकृत है वो बताई थी, भैंस की कितनी पंजीकृत है वो बताई थी आप लोगों को, है ना। तो आज मैं पूछ रहा हूं आप लोगों से कि भेड़ों की कुल कितनी नस्लें पंजीकृत है एनबीएजीआर के अनुसार। तो चलिए इसका जवाब हो जाएगा चौवालीस। कितनी नस्लें पंजीकृत है? चौवालीस फसलें, चौवालीस जो नस्लें हैं, सॉरी नस्लें क्या है, पंजीकृत है। कितनी? 44। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने ये रहा दोस्तों। प्रश्न ये आपका सूची फर्स्ट को सूची सेकंड में सुमेलित करना है आप लोगों को। चलिएगा ये लीजिएगा, आपके सामने है यहाँ पर प्रश्न। तो यू, यू क्या हो जाएगा? यू हो जाएगा भेड़ की वयस्क मादा। यू क्या होता है? भेड़ की वयस्क मादा। जबकि लैंप होता है, लैंप क्या होता है आपका? भेड़ का बच्चे को क्या बोलते हैं? लैंप बोलते हैं। टपिंग क्या होता है? तो टपिंग होता है भेड़ में मैथुन की प्रक्रिया, जो भेड़ में मैथुन की प्रक्रिया होती है उसको बोलते हैं टपिंग। और फ्लोक क्या होता है? फ्लोक होता है भेड़ों का जो समूह होता है उसको बोलते हैं फ्लोक। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर अपना जो डी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, भेड़ की अवस्त्र अविवस्त्र नस्ल से प्रतिवर्ष ऊन प्राप्त होती है। भेड़ की जो अविवस्त्र नस्ल से प्रतिवर्ष ऊन कितनी प्राप्त होती है? तो ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो दो से चार किलो ऊन प्राप्त होती है अविवस्त्र जो एक नस्ल है इसकी भेड़ की। अगला प्रश्न, केंद्रीय भेड़ एवं अनुसंधान ऊन अनुसंधान केंद्र C W C S W R I कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर है? तो अभी अविका नगर टोंक में है। कहाँ पर है? ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जीके में भी आता है और यहाँ पर भी ये क्वेश्चन आएगा। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन तो लिख लो, छप गया एग्जाम में, छप गया भाई, ये क्वेश्चन तो छप गया, समझ लो, चाहे पार्ट ए में आए चाहे पार्ट बी में आए, पर ये क्वेश्चन छप गया, आप इसका नोट करके रख लो इसको।
अगला प्रश्न, भेड़ की किस नस्ल के शारीरिक लक्षण अविकालीन भेड़ जैसे होते हैं? भेड़ की कौन सी नस्ल है जिसके शारीरिक लक्षण क्या होते हैं? अविकालीन भेड़ जैसे होते हैं। तो ये इसका जवाब दोगे आप तो जवाब हो जाएगा अविवस्त्र। क्या हो जाएगा? अविवस्त्र के जैसे। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी नस्ल को C S W R I Avikanagar Tonk द्वारा विकसित किया गया है? तो दोस्तों जो C S W R I जो अविकानगर टोंक है, इसके द्वारा कौन सी भेड़ की नस्ल को विकसित किया गया है? तो ये विकसित किया गया है अविकालीन। तो दोस्तों अविकानगर से ही थोड़ा सा मिलता जुलता नाम है अविकालीन, अविकालीन, ठीक है। तो अविका, अविका से तो अविका याद कर लेना और फिर, और फिर ये जो लीन याद कर लेना बस थोड़ा सा, ठीक है। अविका प्लस लीन, अविका नगर, ठीक है, याद हो गया। चलो अगला प्रश्न, नर प्रश्न अगला, नर मेरिनो या रेम्बुलेंट, नर मेरिनो या रेम्बुलेंट वो मालपुरा नस्ल की मादा के संकर से प्राप्त नस्ल कौन सी है? तो इससे प्राप्त नस्ल कौन सी है? तो अविकालीन है, जो कि अविकानगर टोंक में विकसित की गई। नर मेरिनो, रेम्बुलेट और मालपुरा तीनों की मिलाकर के एक संकर नस्ल तैयार की गई, उसका नाम है अविकालीन, ठीक है, समझ गए। चलो अगला प्रश्न, अविकालीन, अविकालीन नस्ल से प्रतिवर्ष ऊन प्राप्त होती है। जो अविकालीन नस्ल है इससे कितनी ऊन प्राप्त होती है हमें? तो 2.2 से 2.5 किलोग्राम तक ऊन प्राप्त होती है। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी नस्ल मजबूत व अधिक ऊन देने वाली होती है? भेड़ की कौन सी नस्ल है जो मजबूत व अधिक ऊन देने वाली होती है? तो इसका जवाब हो जाएगा नाली। भेड़ की कौन सी नस्ल मजबूत नस्ल जो है मजबूत है, अधिक ऊन देने वाली होती है, ये आपको बताना है। इसका जवाब हो जाएगा नाली। क्या होगा? नाली। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी नस्ल मध्य एशिया, दक्षिण अफ्रीका वो पश्चिमी यूरोप के कुछ भागों में पाई जाती है? तो इसका जवाब हो जाएगा कराकुल। भेड़ की कौन सी नस्ल मध्य एशिया, दक्षिण अफ्रीका व पश्चिमी यूरोप के कुछ भागों में पाई जाती है? तो वह पाई जाती है कराकुल। कौन सी पाई जाती है? कराकुल पाई जाती है। भेड़ की कराकुल नस्ल से प्रतिवर्ष ऊन प्राप्त होती है। भेड़ की कराकुल नस्ल से प्रतिवर्ष ऊन प्राप्त होती है, तो कितनी ऊन प्राप्त होती है? तो ये ऊन प्राप्त होती है 3 से 4 किलो किलोग्राम प्रति वर्ष। तो दोस्तों भेड़ की जो कराकुल नस्ल नस्ल होती है उससे ऊन प्राप्त होती है 3 से 4 किलोग्राम। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी नस्ल में त्वचा मुलायम और मजबूत होती है जिस जिससे पेल्ट प्राप्त की जाती है? भेड़ की कौन सी नस्ल है मित्रों जिसकी त्वचा मुलायम वह मजबूत भी होती है?
जिससे पेल्ट प्राप्त की जाती है? तो जवाब हो जाएगा कराकुल। क्या? कराकुल। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी विदेशी नस्ल का शरीर भारी भरकम होने से मांस भी अधिक प्राप्त होता है? तो भेड़ की ऐसी कौन सी विदेशी नस्ल है जो उसका शरीर क्या होता है, मोटा भारा होता है, एकदम खतरनाक वाला होता है, ठीक है, तो उससे मांस अधिक प्राप्त होता है। तो इसका जवाब दोगे कराकुल। क्या? कराकुल। अगला प्रश्न, भेड़ों में औसत जीवन काल कितने वर्ष का होता है? यानी कि भेड़ जिंदी कितने वर्ष तक रहती है? तो जवाब हो जाएगा बारह वर्षों तक। क्या? बारह वर्षों तक। भेड़ की कौन सी विदेशी नस्ल की चमड़ी से लेदर के जैकेट व ऊनी वस्त्र बनाए जाते हैं? भेड़ की कौन सी विदेशी नस्ल की चमड़ी से दोस्तों लेदर के जैकेट व ऊनी वस्त्र बनाए जाते हैं? तो जवाब हो जाएगा इसका कराकुल। क्या होगा? कराकुल होगा। भेड़ का वैज्ञानिक नाम क्या है? भेड़ का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो भेड़ का वैज्ञानिक नाम है ओविस एरिस। भेड़ का वैज्ञानिक नाम क्या है? ओविस एरिस जो है भेड़ का वैज्ञानिक नाम होता है ओविस एरिस। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से भेड़ की विदेशी नस्ल है। निम्नलिखित में से भेड़ की विदेशी नस्ल है, तो जवाब क्या हो जाएगा इसका? जवाब हो जाएगा मेरिनो। निम्नलिखित में से भेड़ की विदेशी नस्ल कौन सी है? तो मेरिनो दोस्तों भेड़ की विदेशी नस्ल है। अगला प्रश्न, जिसको चोकला भी कहते हैं, भेड़ की कौन सी विदेशी नस्ल की उत्पत्ति स्पेन से मानी जाती है? भेड़ की कौन सी नस्ल है दोस्तों जिसकी उत्पत्ति कहां से? स्पेन से। स्पेन से मानी जाती है मेरिनो नस्ल की उत्पत्ति। भेड़ की किस नस्ल से में ऊन तथा खुर का रंग पीला होता है? तो भेड़ की कौन सी नस्ल है जिसे जिसका जो है ऊन और तथा खुर का रंग क्या होता है? पीला होता है। चलो बताओ, जवाब हो जाएगा नाली। कौन सी नस्ल है? नाली। इंपॉर्टेंट है सारे के सारे क्वेश्चन भाई। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी नस्ल में नर में घुमावदार सींग होने होते हैं जबकि मादा भेड़ सींग रहित होती है? भेड़ की कौन सी नस्ल है जिसका नर होता है, मतलब आदमी समझो तो नर होता है, उसके सींग तो घुमावदार होते हैं, जबकि जो मादा होती है लड़की समझ लो, मतलब उसके सींग क्या उसे होते हैं? सींग रहित होते हैं, मतलब सींग ही नहीं होते हैं। चलो बताओ, इसका जवाब हो जाएगा मेरिनो। क्या होगा? मेरिनो। बीकानेरी चोकला भेड़ की किस नस्ल का अन्य नाम है? तो बीकानेरी चोकला भेड़ का अन्य नाम क्या है? तो मगरा। बीकानेरी चोकला भेड़ की किस नस्ल का अन्य नाम क्या है? मगरा है मित्रों। क्या है? मगरा। भेड़ की किस नस्ल में गर्दन तथा कंधे की त्वचा में झुर्रियां व सलवटें पाई जाती है? भेड़ की किस नस्ल में गर्दन में तथा कंधे की त्वचा में क्या पाई जाती है? झुर्रियां व सलवटें पाई जाती है। जवाब होगा मेरिनो में। अगला प्रश्न, भेड़ की कौन सी नस्ल दिखने में बकरी जैसी होती है? भेड़ की कौन सी नस्ल है जो दिखने में क्या होती है? बकरी के जैसे होती है, छेड़ी की तरह होती है। हमारी तरफ छेड़ी बोलते हैं इसको, बकरी को, बकरी को, ठीक है, तो बकरी की जो है भेड़ की, भेड़ होती है जो कि बकरी जैसे दिखाई देती है, तो इसका जवाब हो जाएगा नेल्लोर। क्या होगा? नेल्लोर हो जाएगा भाई। आपकी तरफ क्या बोलते हैं बकरी को, बताइएगा एक बार कमेंट करके। निम्नलिखित में से भेड़ की कौन सी नस्ल का सिर मध्यम आकार का व ऊन से ढका होता है? तो जवाब होगा मेरीनो। क्या? मेरीनो। चरणोथर भेड़ की किस नस्ल का अन्य नाम है? चरणोथर भेड़ की किस फसल, किस नस्ल का अन्य नाम है? तो सोनाड़ी हो जाएगा। चरणोथर, चरणोथर भेड़ की किस नस्ल का अन्य नाम है? सोनाड़ी का। चरणोथर भेड़ की किस नस्ल का अन्य नाम है? तो सोनाड़ी का। तो दोस्तों ये 25 इंपॉर्टेंट भेड़ से संबंधित आज क्वेश्चन हमने किए हैं और इससे पहले हम गाय से संबंधित कर चुके हैं, भैंस के कर चुके हैं और मुख्य टर्मिनोलॉजी से संबंधित 50-50 क्वेश्चन कर चुके हैं। आज हमने लिए हैं 25 क्वेश्चन भेड़ से संबंधित, कल भी हम लेंगे 25 क्वेश्चन भेड़ से संबंधित इससे आगे वाले। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि मैंने आप लोगों को करवा दिए हैं। हूबहू आपको एग्जाम में ऐसे के ऐसे ऐसे के ऐसे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। विश्वास नहीं है तो सितंबर में जब एग्जाम होगा तो मेरे से मुलाकात करिएगा आप लोग, ठीक है। यदि आप लोगों को विश्वास नहीं है तो उस दिन बताऊंगा आप लोगों को, अभी विश्वास कर लीजिए, इसलिए बोल रहा हूं। विश्वास बहुत बड़ी चीज है। यदि आपको जीके पढ़ना है यानी कि पार्ट ए पढ़ना है तो आप स्टडी आई को अकेडमी चैनल पर जाइए, वहां रोजाना क्लासें हो रही है। आज शाम चार बजे भी वहां क्लास होगी, साढ़े चार बजे, ठीक है। तो रोजाना वहां पर जाइएगा। धन्यवाद मित्रों।